ड्रिंक्स या सराप का नाम सुनते ही आपको पता चल जाता है कि ये क्या चीज है क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि सराप क्या चीज है और क्या काम आती है हम दिन भर में कितने लोग से मिलते हैं जिसने सराब पी रखी है और कुछ लोगों का तो यह शौक होता है पर कुछ लोग इसे आदत बना लेते हैं वो हर दिन इसको पीते हैं कुछ ड्रिंक्स या सराब तो बिल्कुल सस्ती आती है जिससे लोग इन्हें बहुंच ज़्यादा पीते हैं और जो सराब जितना सस्ता होता है वो उतना ही शरीर के लिए खराब होता है जिससे कई बार लोगों की इससे मौत भी हो जाती है और कुछ ड्रिंक्स बढ़िया होती है जिन्हें लोग शोक के लिए पीते हैं पर कुछ सराब इतनी ज़्यादा महंगी होती है जिसे पीने के बारे में आप सोच भी नहीं सकते उन्हें मू लगाना तो दूर की बात है आपने उनकी बोतल को हाथ में भी नहीं पकड़ी होगी यह हमें पता होनी चाहिए कि दुनिया में आखीर ऐसी कौन कौन सी ड्रिंग्स है जिनकी कीमत हजारों लाखों में नहीं बलकी करोडों में है तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से दुनिया की दस सबसे महेंगी सराब के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका नाम आपने कभी सुना भी नहीं होगा लेकिन आज हम इन सभी ड्रिंग्स के बारे में स्टेप बाई स्टेप बताने जा रहे हैं तो बिना टाइम वेस्ट किये आई ये वीडियो स्टार्ट करते हैं नमबर टेन बॉमबे सफियर रेविलेशन बॉम्बे सफियर रेविलेशन एक दुनिया की सबसे महंगी जिन ब्रांड विस्की है जो 1987 में सुरू किया गया था जिन का एक ब्रांड है और 1997 में डियाजियो बरकाडी के लिए ब्रांड बेच दिया इसका नाम ब्रिटिस राज के दौरान भारत में जिन ब्रांड की सबसे ज़्यादा लोग प्रीता थी इसकी बोतल एक फ्लैट तरफा नीले रंकी है और उस बोतल के लेबल पर महराने विक्टूरिया की एक तस्वीर और बेयर छापा गया है इसके अंदर अलकोहल की मात्रा अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग है जैसे 40% है बिल्टेन, कनाडा और अस्ट्रेलिया में और 47% है अमेरिका में और एक्सपोर्टिंग के लिए इसकी एक बोतल की कीमत दो लाख अमेरिकी डॉलर है यानि की इंडियान रुपीज में लग-भग एक करोड बावान ल नमबर 9 पे है ट्रिब्यूट टू होनर बाई रोयल सेल्यूट रोयल सेल्यूट की बहतरीन विस्की है इसको रोयल सलाम स्कॉच विस्की सिवास ब्रदर्स एबरडीन स्कॉटलेंड में 1801 में इसकी कमपनी इस्थापित किया गया और ये उनके द्वारा उत्पादित का एक ब्रांड है जो की कम से कम 45 साल में बनी थी यह एक दुरलाब नायाब और सबसे महंगी विस्की में से एक है कहा जा रहा है कि इसके बोतल में 413 सफेद और काले हीरी और 22 कैरेट गोल्ड सामिल है सबी सोने चान्दी से जड़े है इसलिए इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है इ इसे इंडियान रुपीज में कनवर्ट करे तो लगभग एक करोड एक सट लाक पच्चिस हजार रुपए होता है नमबर एट आरमंडे ब्रिगनेक मीड्स आरमंडे ब्रिगनेक मीड्स को दुनिया की सबसे महंगी शेंपियन में से एक माना जाता है इसकी बोतल की गरदन नीचे से एक धातुकी बनी होती है इस ब्रांड को 2013 में गायक और बिजनसमेन जैजड ने खरीदा था और बोतल का डिजाइन एक चौदा वर्षी या फ्लैवर फ्लेव लड़के द्वारा किया गया था जो की इस कंपली के बेटे थे और उन्होंने ही इस डिजाइन को ला 15,000 डॉलर है इंडियार रुपीज में लगभग 1,61,25,000 रुपए नंबर सेवन पे है डालमोर 62 डालमोर 62 दुनिया की सबसे महंगी विस्की ब्रांडों में से एक है इसको रिचर्ड पैटर्सन ने बनाई थी और इसकी पहले दो बोतली 1,00,000 यूरो में बेच दिया गया अंतिम बोतल है रोडस में लंदन में 1,20,000 यूरो के लिए 2011 में बेच दिया गया था यह इतनी महंगी है कि अब तक किवाल 12 बोतली ही बनाई गई है इसकी एक बोतल की कीमत आज की डेट 30,000 डॉलर है अगर इसे इंडियान रुपीज में कनवट करे तो लगभग 1,72,000 मैकलन एकल माल्ट विस्की की सबसे महंगी बोतलों के लिए रिकार्ड तोड़ने के लिए बनाए गया था इस विशेज बोतल का वजन बहुत ज़्यादा था और इसकी पूरी दुनिया में केवल 4 बोतले ही लॉंच की गई थी बोतल का आकार क्रिष्टली ये सीसे की सूरही जैसी है इस विस्की की एक बोतल की कीमत महंगा है यह तो सभी को पता था लेकिन यह नमबर वन हो जाएगा यह किसी को पता नहीं था हर एक बोतल को बनाने में 17 कारीगर को 50 घंटे काम करने पड़ते हैं तब यह एक बोतल तयार हो पाता है अपनी एक सो पच्चासवी साल गिरह पर इन्होंने अलग तरह की बोतले निकाली है जिसकी कीमत 4,60,000 अमेरिकी डॉलर है यानि की इंडियार रुपीस में लगभग 3 करोड 45 लाख रुपए नंबर 5 पे है दा मैकलन M6 लीटर इन ललीक मैकलन दुनिया का एक प्रसीद स्कॉच ब्रांड है इसके पास कफी पूरानी विस्की भी है इसे जनवरी 2014 में अमेरिका में 6,28,000 डॉलर के लिए होंग कॉंग में निलामी में बेचा गया और इसकी बोतल 6 लीटर M6 से की सुराही सबसे बड़ा ललीक द्वारा बनाई गई है और इसकी खाली बोतल लगभग 10 किलो का होता है और भरा 16 किलोग्राम का होता है यह बहुत महेंगी स्कॉच ब्रांड है इसकी कीमत 6,28,000 अमेरिकी डॉलर है इंडियान रुपीस में नमबर फौर पे है मेंडिस कोकोनाट बरांडी मेंडिस एक ऐसी डुरिंक है जो नारियल बरांडी बोरैशेश फूलो के रस से बनती है जो केवल स्रीलंका में मिलता है और एक इस परस्ट मेंडिस बरांडी है इसको 2009 में सामने लाया गया था और इसको पूरी तरह से एक विशे सहल मीला लकडी से बना पीपो में बंद किया जाता है और बहुत प्रसिद्ध ब्रांडी है और दुनिया की कुछ महेंगी ब्रांडी में से एक है इसकी एक वोतल की कीमात लगभग वन मिलियन डॉलर है यानि की इंडियन रुपीज में लगभग सत करोड़ पच्चास लाख रुपए नंबर थ्री पर है दिवा वोतका दिवा वोतका भी दुनिया की कुछ सबसे महेंगी ड्रिंक में से एक है आप सोच रहे होंगे कि क्या यह वही वोतका है जो लीकर शॉप में मिलता है इसकी हर बोतल के बीच एक अलग तरह का साचाब बना होता है जिसमें श्वरोष की क्रिश्टल रखे गए हैं इनका इस्तमाल आप अपनी ट्रिंक को गार्निस करने के लिए कर सकते हैं इसकी कीमत के जादा होने में इसका बोतल का सबसे बड़ा हाथ है क्योंकि बोतल का डिजाइन बहुत अलग है इसकी एक बोतल की कीमत वन मिलियन डॉलर है यानि की इंडियान रुपीज में कनवर्ट करे तो लगभग साथ करोड़ पच्चास लाख रुपए नमबर टू पे है हेनरी फोर्थ डुडोगनन हेरिटेज कोगनेक ग्रांडेश शैम्पेन यह भी दुनिया के सबसे महिंगी ड्रिंक में से एक है इसको फ्रांस में बनाया गया था हेनरी फोर्थ डुडोगनन हेरिटेज सराब ग्रांडे शैमपेन हेनरी फोर्थ के नाम पर उनके सम्मान में रखा गया है यह सराब सभी सराब की डीने कहा जाता है यह पहली बार 1776 में उत्पादित किया गया था और साव साल के लिए इसे कोक बैरल में रखा गया था इसमें 41% एलकोहॉल की मात्रा है इस ड्रिंक की बोतल पर भी प्लैटीनम और 24 केरेट गोल्ड की परत चड़ी हुई है साथ ही इस पर 6 हज़ार हीरे लगाए गये हैं इसलिए यह इतनी महंगी है इसकी कीमात 2 मिलियन डॉलर है इंडिया रुपीज में कनवर्ट करे तो लगभग 15 करोड की शराब है नमबर वन पे है टकीला ले 925 यह दुनिया की सबसे महंगी शराब है और आज तक कुछ ही लोगों ने इसे खरीद पाया है वो भी पीने के लिए नहीं बस घर में रखने के लिए वो इसको पीने के बारे में सोच भी नहीं सकते क्योंकि इतनी महंगी सराब रोज पीएंगे तो अच्छे से अच्छे रहीश की हवा टाइट हो जाएगी इसकी आज तक सिर्फ सोला सो के आजपास ही बोतले बनी हैं इस सराब को तराई और हाई लेंड रामबास पौधे से बनाया जाता है तकीला के बीच स्वाद में बहुत मद्भेद होता है हाई लेंड में बड़े पौधे अकसर मिठा और फूटर होता है इस सराब के सबसे ज़्याद महेंगे होने का कारण इसकी बोतल है जिसमें गोल्ड और प्लेटीनम के साथ साथ 6,400 हीरे जड़े हैं इसकी एक बोतल की कीमात 3.5 मिलियन डॉलर है इंडियार रुपीज की बात करें तो सराब लगभख 26,25,000,000,000 रुपे के करीब है इसी के साथ यह दुनिया की सबसे महेंगी सराब में नमबर वण पे है तो गाइस यह थे दुनिया के 10 सबसे महेंगी सराबी आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और हमारे चैनल टॉक टेन बेस्ट को सबस्क्राइब करना ना भूले